खाता फ्रीज किए जाने के बाद कांग्रेस ने बीजेपी पर खाता फ्रीज करने का आरोप लगाया। कोडरमा की सांसद अन्नपूर्णा देवी ने कांग्रेस के आरोप पर पलटवार किया है। अन्नपूर्णा ने कहा कि बकाया टैक्स नहीं देने के कारण कांग्रेस का खाता फ्रीज किया गया है। कांग्रेस का एक खाता फ्रीज किया गया है, जबकि दूसरे खाते में हजारों करोड़ रुपए पड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि आम जनता की तरह कांग्रेस को भी टैक्स देना चाहिए। कांग्रेस संविधान से ऊपर नहीं है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस झूठी पार्टी है और झूठ बोलकर बीजेपी को बदनाम कर रही है।
खाते में अभी हजारों करोड़ पड़े हैं, लेकिन आयकर विभाग ने 115 करोड़ फ्रीज किया है। चूंकि आयकर विभाग के द्वारा नोटिस पर नोटिस इनको दिया गया, लेकिन ये डिफॉल्टर है। इन्होंने जो पैसा जमा करना था ये नहीं किए। ये न्यायालय में भी गए, ट्रिब्यूनल में भी गए, कई बार गए, लेकिन इनको कहीं से राहत नहीं मिली। और तब ये जैसे जब आयकर विभाग के द्वारा नोटिस जारी करके ये रोका गया है, तो ये नियम संगत है, जो डिपार्टमेंट का नियम है। ये हम भारत में रहते हैं तो भारत का संविधान या भारत सरकार की जो एजेंसी है, निश्चित रूप से उसके नियम के अनुसार ही हम चलते हैं और काम करते हैं। कांग्रेस पार्टी उससे ऊपर नहीं है, संविधान से ऊपर नहीं है, ना देश से ऊपर है। तो इनको भी ये मानना चाहिए था। और आज इनके नेता राहुल गांधी जी बोल रहे हैं कि आज हमारे पास ट्रेन में चलने के लिए पैसा नहीं है, तो ये सरासर झूठ है। आज अगर ट्रेन में चलने के लिए उनके पास पैसा नहीं है तो वो कैसे चार्टर्ड फ्लाइट में वो घूम रहे हैं। तो ये गुमराह करने की।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।